देखिए, इस वीडियो से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Spring Boot की प्लेलिस्ट। आपको बता दूं, कोई रिक्वायरमेंट्स नहीं है, ये जरूरी कतई नहीं कि आपको स्प्रिंग आनी चाहिए। इस course में बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे एंड धीरे धीरे डिफिकल्टी लेवल बढ़ाएंगे। देखेंगे कि स्प्रिंग में ऐसी क्या दिक्कत आ गई कि Spring Boot को आना पड़ा। बेसिक्स, एपीआई वगैरह तो बनाएंगे ही, मोंगोडीबी इंटीग्रेट करेंगे, माईएसक्यूएल इंटीग्रेट करेंगे, रेडिस इंटीग्रेट करेंगे, इलास्टिक सर्च इंटीग्रेट करेंगे, एक्सटर्नल एपीआईज को कैसे यूज करते हैं वो देखेंगे, शेड्यूलर्स लिखेंगे, प्रॉपर्टीज फाइल को अगर आपको नहीं पता है प्रॉपर्टीज फाइल क्या होती है तो देखेंगे, लेकिन अगर पता है तो मैं आपको बता दूं प्रॉपर्टीज फाइल को एक्सटर्नलाइज कैसे करते हैं वो भी हम देखेंगे। दूसरे शब्दों में बोलूं कॉन्फ़िग सर्वर भी पढ़ेंगे, मॉड्यूलिंग कैसे होती है Spring Boot प्रोजेक्ट्स में वो भी देखेंगे, जार पैकेजिंग, वॉर पैकेजिंग सब देखेंगे, जे यूनिट से यूनिट टेस्टिंग करेंगे। कहानी का सार ये है कि इस course में अपन बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं। पहली एक चीज क्लियर कर देता हूँ, Spring Boot का नाम सुनते ही लोग डर जाते हैं। उसी डर को हटाने के लिए ये course मैं इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ। चीजें काम कैसे करती हैं, कोई एनोटेशन पढ़ लिया, कुछ पढ़ लिया हमने, लेकिन पता ही नहीं है कैसे काम करता है। इस course में ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप Spring Boot in one hour वाले बंदे हो तो वीडियो बंद कर दीजिए, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है यहाँ पे। दूसरे कोर्सेज की तरह मैं कंटेंट क्रिएट नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, मेरे पास भी इतना टाइम नहीं है और मैं आपका टाइम भी खराब करना नहीं चाहता, ठीक है। तो आपको स्प्रिंग आता है, नहीं आता है, थोड़ा बहुत आता है, Spring Boot आता है, नहीं आता, कोई मतलब नहीं है, सब पढ़ लेंगे इस course के अंदर अपन। इस course के बाद आप डरना बंद कर देंगे Spring Boot के नाम से, ठीक है, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। बकवास हो गई बहुत, स्टार्ट करते हैं। तो Spring Boot है क्या? देखिए लिखा हुआ है, Spring Boot is a framework for building applications in Java programming language. कहने का मतलब है कि Spring Boot हमें कुछ टूल्स प्रोवाइड करता है जिससे कि हम एप्लीकेशंस बिल्ड कर सकते हैं इन जावा, ठीक है। फिर से एक बार, Spring Boot हमें टूल्स प्रोवाइड करता है कुछ जिसकी हेल्प से हम एप्लीकेशंस बना सकते हैं इन जावा लैंग्वेज, ठीक है। ये डेफिनेशन आपको स्प्रिंग की ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगी कि भाई Spring Boot makes it easy to create standalone production grade Spring based applications that you can just run. कहने का मतलब है कि Spring Boot की हेल्प से आप स्प्रिंग एप्लीकेशंस क्रिएट करते हैं, समझ रहे हैं? वो देखेंगे स्प्रिंग एप्लीकेशंस क्या होती हैं, कि स्प्रिंग भी क्या है, ठीक है। मैं आपको अभी क्या बता रहा हूं कि Spring Boot क्या है। हमने देखा Spring Boot एक सेट ऑफ टूल्स है, ये मान लीजिए, जो कि हेल्प करता है आपको एप्लीकेशंस बनाने में इन जावा लैंग्वेज, ठीक है। बहुत अच्छी बात है। चलिए यहां पे लिखा हुआ है कि देखिएगा कि आप Spring Boot की हेल्प से इजीली ना, आराम से स्प्रिंग एप्लीकेशंस क्रिएट कर सकते हैं। तो Spring Boot हेल्प करता है, आसान बना देता है टू क्रिएट स्प्रिंग एप्लीकेशंस, ठीक है। तो पहले क्या आया था? स्प्रिंग आया था। तो स्प्रिंग एप्लीकेशंस को क्रिएट करने के लिए इजीली Spring Boot आया, ठीक है। फिर से एक बार, हम इस पुराने जमाने में स्प्रिंग एप्लीकेशन चलाते थे, ठीक है। क्रिएट कर रहे हैं प्रोजेक्ट, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, स्प्रिंग एप्लीकेशन बन गई है। लेकिन मैनुअल वर्क होता था, हमें बहुत ज्यादा कॉन्फ़िगरेशंस करने पड़ रहे थे स्प्रिंग के अंदर भी, उसी को ओवरकम करने के लिए Spring Boot आया। Spring Boot ने वो जो कॉन्फ़िगरेशन है, वो मैनुअल वर्क जो है वो हटा दिया है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यू कैन जस्ट रन, कि क्या आपको मैजिक लगेगा कि आपने तो कुछ किया ही नहीं है और Spring Boot एप्लीकेशन तैयार हो गई है, जावा एप्लीकेशन तैयार हो गई है, आप डिप्लॉय कर सकते हैं। चार पांच लाइन के कोड से आप जार को डिप्लॉय कर सकते हैं, कंट्रोलर बन जाएगा आपका चार पांच लाइन में, एपीआई बन जाएगी। तो यही है Spring Boot, ठीक है। अभी तक हमने पढ़ लिया है कि भैया देखिए स्प्रिंग एप्लीकेशंस थी पुराने जमाने में, तो उन्हीं को इजीली क्रिएट करने के लिए Spring Boot आया। ये स्टैंडअलोन का मतलब क्या है वो देखेंगे, समझ आ जाएगा। देखो जो डाउट था कि स्प्रिंग तो ऑलरेडी था ही, तो Spring Boot क्यों आया, वो मैंने क्लियर कर दिया होगा। लेकिन अगर फिर भी, अगर फिर भी आपके दिमाग में है कि यार स्प्रिंग भी तो इसीलिए आया था कि जो बॉयलर प्लेट कोड है उसको रिड्यूस करता है, तो वही मैंने आपको बताया था कि स्प्रिंग एप्लीकेशंस में भी कुछ मैनुअल वर्क है, कुछ कॉन्फ़िगरेशंस करनी पड़ती है, उसको भी खत्म कर देता है Spring Boot. वही लिखा है, the core Spring framework already reduces boilerplate code and provides a lot of helpful features for Java applications. भाई जो spring framework था वो भी अच्छा था, लेकिन Spring Boot takes this convenience, आराम को to the next level by focusing specifically on reducing the effort required to set up and configure a Spring application. ठीक है, अगर आपको नहीं पता है स्प्रिंग एप्लीकेशन होता क्या है, टेंशन वाली बात, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। बस ये है कि स्प्रिंग एप्लीकेशन बनाते थे पहले हम Spring Boot से पहले, जिसमें कुछ काम करना पड़ता था, वो Spring Boot ने अब खत्म कर दिया है, ठीक है। स्प्रिंग जो था वो भी सिंप्लीफाई करता था, लेकिन उसमें कुछ था काम, वो भी अब खत्म हो गया। लिखा हुआ है while Spring does simplify many tasks like create web applications, working with databases, managing transactions and more, but setting up a Spring project can still involve quite a bit of manual configuration. उसमें भी कुछ कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ रही थी, ठीक है, किसमें, स्प्रिंग में। This is where Spring Boot steps in, ठीक है। तो दो चीजें हैं, ऑटो कॉन्फ़िगरेशन प्रोवाइड कर रहा है Spring Boot and standalone applications बनती हैं इससे। कहने का मतलब है कि आपको किसी टॉमकैट सर्वर की रिक्वायरमेंट नहीं है जहां पर आप इनकी जार को, Spring Boot से जो जार बनी है उसको डिप्लॉय करेंगे, क्योंकि Spring Boot के अंदर पहले से ही एम्बेडेड टॉमकैट सर्वर आता है। एम्बेडेड यानी कि वो सेल्फ कंटेन्ड है और इंडिपेंडेंट है एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के, है ना, एक्सटर्नल इंफ्रास्ट्रक्चर के इंडिपेंडेंट है। यानी कि आप अपनी Spring Boot एप्लीकेशन को लोगे, है ना, और सर्वर पर ऐसे ही डिप्लॉय कर दोगे, सर्वर पर कोई कॉन्फ़िगरेशन करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। पहले क्या होता था, पहले देखिएगा आपको सर्वर पर एक टॉमकैट इंस्टॉल करना पड़ता था, एक वेब सर्वर इंस्टॉल करना पड़ता था, तो उसके कुछ कॉन्फ़िगरेशन करने पड़ते थे, देन फिर आप अपनी स्प्रिंग एप्लीकेशन को वहां पर डिप्लॉय करते हैं। तो कोई मान लीजिए आपने एंड पॉइंट बनाया तो पहले वो टॉमकैट सर्वर के पास जाएगा, देन फिर वो कहाँ जाएगा, स्प्रिंग एप्लीकेशन के अंदर जाएगा, जो पहले होता था। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, Spring Boot के अंदर एम्बेडेड टॉमकैट सर्वर आता है, कोई पहले से टॉमकैट इंस्टॉल कराने की जरूरत नहीं है, जार ली ऐसे ही डाल दी, ठीक है। तो ये फायदे हैं Spring Boot के। यहाँ पर देखिएगा, without Spring Boot setting up a basic API है ना, रिक्वायर्स मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या लिखा हुआ है, स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं बता रहा हूँ, ठीक है। बोल रहा है देखो कि पहले पुराने जमाने में Spring Boot नहीं था जब, तो हम ऐसे कोड लिखते थे एक एपीआई बनाने के लिए, ठीक है। एक एपीआई बना रहे हैं हम हेलो के नाम से, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है we need to manually setup Spring application context in the main method. बोल रहा है जो मेन मेथड है ना, इसमें हम एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट को कॉन्फ़िगर कर रहे हैं। एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट क्या होता है बताऊंगा अभी, एक मिनट रुकिए। लेकिन यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे नहीं कर रहे, यहाँ पे लिखा हुआ है we use the Spring Boot application annotation on the main class, ठीक है। मेन क्लास में हमने Spring Boot application annotation use कर लिया है। दिस सिंगल एनोटेशन क्लास के ऊपर ऐड करके लिख देते हैं कुछ, उसको एनोटेशन बोल देते हैं, ठीक है। एनोटेशन का मतलब है कुछ हिंट दे रहे हैं हम, हिंट है ना, इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि भाई ये चीज ऐसी है, वो चीज ऐसी है, ठीक है। फ्यूचर में देखेंगे, ठीक है ना। अभी देखिए हिंट है ये, एनोटेशन मतलब कुछ हिंट दे रहे हैं हम, ठीक है। तो ये क्या लिखा हुआ है, we use Spring Boot application annotation the main class, this single annotation replaces the need for setting up manual Spring application context. We no longer need to explicitly create an application context using annotation config application context as Spring Boot handles that behind the scenes. We use Spring application dot run, है ना, Spring application dot run to start the application, and Spring Boot takes care of configuring the embedded web server, जो मैंने आपको बताया था, and other necessary components. The Spring Boot application annotation alone brings in a lot of pre-configured features, including automatic component scanning and embedded server configuration. Embedded server configuration में आ गया होगा, इसको भी बताऊंगा, which would have required more steps in a traditional Spring setup. ठीक है, ऑटोमेटिक कंपोनेंट स्कैनिंग कर लेता है, अच्छी बात है, लेकिन होता क्या है, ध्यान से सुनिएगा, स्प्रिंग हो Spring Boot हो, इनकी भाषा में होती हैं कुछ बीन्स। क्या होती हैं? बीन्स होती है, बीन्स। अच्छा ये भाई बीन्स क्या है? कुछ नहीं है, क्लास है, ऑब्जेक्ट है। हम जैसे करते थे student student is equal to new student, ये क्या है? ऑब्जेक्ट है। बीन भी क्या है? एक ऑब्जेक्ट है। लेकिन बीन को, लेकिन student student is equal to new student, अगर मान लो दूसरी क्लास में करना है तो फिर से student student is equal to new student, अगर तीसरे में करना है फिर से लिखूंगा student student is equal to new student, समझ रहे हो? लेकिन बीन को हम रीयूज कर सकते हैं एक बार कोड में एक बार क्रिएट करिए किसी भी बीन को या फिर ऑब्जेक्ट को, बीन ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना, एक बार क्रिएट करिए और पूरा कोड बेस उसी एक क्रिएट हुए ऑब्जेक्ट को यूज कर लेगा, दोबारा से री इनिशियलाइज नहीं करेगा। ये होती है बीन, ठीक है। तो स्प्रिंग में पुराने जमाने में हम कुछ कोड लिखते थे कि भाई कितनी बीन्स हैं, कितनी बीन्स हैं बताइए सर, कहाँ स्कैन करूं मैं, है ना, हमारे कोड बेस में कितनी बीन्स पड़ी हुई हैं, वो हमें मेंशन करना पड़ता था कि बताओ भी कहाँ स्कैन करना है, है ना। वो ऑटोमेटिकली कर देता है क्या, spring boot एप्लीकेशन एनोटेशन, ये दे दो, वो समझ जाएगा। और गहराइयों में जाएंगे बाद में, ठीक है ना। और हमने ये पढ़ा कि भाई देखो स्प्रिंग में हमें ये एप्लीकेशन कंटेक्स्ट क्रिएट करना पड़ रहा था, लेकिन यहाँ पर चीजें ऑटोमेटिकली हो जाती हैं Spring Boot में। अब ये एप्लीकेशन कंटेक्स्ट क्या है सुनिएगा। स्प्रिंग या फिर Spring Boot का जो कोड है, स्प्रिंग या फिर Spring Boot का जो कोड है वो बीन मांगता है। बीन क्या है, ऑब्जेक्ट है, ठीक है। हम student student new student नहीं कर रहे हैं, अब हम एप्लीकेशन कंटेक्स्ट के पास जाएंगे, यार वो बीन देना मेरे को, वो दे देगा बीन, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि बीन क्या होती है, एक बार कॉन्फ़िगर कर दो और सब यूज कर लेंगे उसको, ठीक है। तो वो कैसे होता है, जावा का कोड जहां पे यूज करना चाह रहे हो, ठीक है, मान लीजिए स्टूडेंट ही है, वो आपने बीन बना दिया, तो आपको student student is equal to new student करने की जरूरत नहीं है। आप एप्लीकेशन कंटेक्स्ट के पास जाओगे, उससे कहोगे, ठीक है, कि भाई मेरे को बीन देना, वो वो दे देगा। तो वही लिखा हुआ है, एप्लीकेशन कंटेक्स्ट का मतलब यही है, ठीक है। ये बीन बनाता है और आपको देता है, ठीक है। तो वो मैनुअली कॉन्फ़िगर करना पड़ता था पुराने जमाने में, लेकिन अब नहीं करना पड़ता है Spring Boot के अंदर, ठीक है। और गहराइयों में बाद में जाएंगे, ठीक है। अभी के लिए इतना काफी है इस वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इस कार्ड पर मिल जाएगी।